हाजिर हैं हम एक बार फिर TOP 5 NEWS के साथ। दिन की पांच बड़ी खबरों को हम आपको बताएंगे विस्तार से, लेकिन उससे पहले सुर्खियां। तो शुरू करते हैं अपना TOP 5 प्रोग्राम। आपको बता दें कि पाकिस्तान के मशहूर एंकर पर्सन Iqrar Ul Hassan भारत की तारीफ करने को लेकर विवादों में घिर गए हैं। उनके खिलाफ Social Media पर भी Trend चलने लगे। सरेआम नामक एक टीवी शो को होस्ट करने वाले एंकर Iqrar Ul Hasan ने भारत के Niti Ayog के CEO Amitabh Kant के एक Tweet को रिट्वीट किया था। उन्होंने Tweet करते हुए लिखा था कि India बनाम पाकिस्तान, अभी तक तय नहीं है कि पाकिस्तान वैक्सीन मंगाएगा या नहीं, बनाना तो बहुत दूर की बात है। मुकाबला करना है तो तालीम में करें, साइंस में करें, खेल में करें, इंफ्रास्ट्रक्चर में करें, तकनीक में करें, अर्थव्यवस्था में करें और सच का सामना करें। इससे पहले Iqrar Ul Hasan ने दो तस्वीरों को पोस्ट किया था। दोनों ही तस्वीरों में भारत और पाकिस्तान की पब्लिक ट्रांसपोर्ट की तुलना की गई थी। पाकिस्तान के कंटेक्स्ट में दिखाई गई तस्वीर में एक जर्जर बस दिख रही है, तो भारत की पिक में जन शताब्दी एक्सप्रेस की तस्वीरें हैं जिसमें आरामदायक कुर्सियां दिख रही हैं। Pakistani एंकर यहीं नहीं रुके, उन्होंने Pakistani मुद्रा और पासपोर्ट की स्थिति का भी जिक्र किया। उन्होंने अपने इस Tweet में लिखा है कि दुर्भाग्य से Pakistani पासपोर्ट की स्थिति केवल सोमालिया और अफगानिस्तान से बेहतर है। Pakistani रुपया बांग्लादेश के एक टका के बदले एक दशमलव नौ शून्य के बराबर है और भारत के एक रुपया के बदले पाकिस्तान को दो दशमलव दो शून्य देने पड़ते हैं। अल्लाह हमें ताकत दे कि हम पाकिस्तान को असल मायने में जिंदाबाद कर सकें। ऐसा नहीं है कि Iqrar Ul Hasan के Tweet के बाद उनका सिर्फ विरोध ही हुआ हो, कई Pakistani सेलिब्रिटी ने इकरार का समर्थन भी किया है। इस कड़ी में पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज शोएब अख्तर और एक्टर अली जफर ने उनके समर्थन में Tweet किए हैं। अब बात करते हैं अमेरिकी राष्ट्रपति Donald Trump की। अमेरिकी राष्ट्रपति Donald Trump ने पद छोड़ने से पहले अपने विदाई संबोधन में कहा है कि हमने वही किया जो हम करने आए थे, बल्कि उससे भी ज्यादा किया। यूट्यूब पर पोस्ट किए गए एक वीडियो में उन्होंने कहा है कि मैंने बेहद मुश्किल लड़ाइयां लड़ी क्योंकि आपने मुझे ऐसा करने के लिए चुना था। 20 जनवरी को आज के दिन मतलब नवनिर्वाचित राष्ट्रपति Joe Biden राष्ट्रपति पद की शपथ लेंगे। ट्रंप ने अब तक नवंबर में सामने आए चुनाव नतीजों में हुई अपनी हार को पूरी तरह से स्वीकार नहीं किया है। ट्रंप प्रशासन के आखिरी दो सप्ताह विवादों से भरे रहे, जब उनके समर्थकों ने चुनाव नतीजों से नाराजगी जाहिर करते हुए कैपिटल हिल पर धावा बोल दिया और हिंसक हो गए। अपने वीडियो में ट्रंप ने कहा है कि राजनीति से प्रेरित हिंसा हर उन मूल्यों पर हिंसा है जिसे हम अमेरिकी दिल से मानते हैं। अपने वीडियो संबोधन में ट्रंप ने एक बार फिर Joe Biden का नाम लेकर संबोधित नहीं किया।
अब बात देश में सबसे बड़े मुद्दे की, मतलब किसान आंदोलन की। केंद्र सरकार ने Supreme Court द्वारा 26 जनवरी को किसानों की प्रस्तावित Tracter rally को पुलिस का मामला बताए जाने के बाद मामले में कोर्ट से हस्तक्षेप की अनुरोध वाली याचिका वापस ले ली है। Supreme Court ने 26 जनवरी को प्रस्तावित Tracter rally को लेकर दायर याचिका पर कहा, आप प्राधिकार हैं और आपको इससे निपटना है, इस पर आदेश पारित करना अदालत का काम नहीं है। आठ Kisan Union की ओर से पेश वकील Prashant Bhushan ने चीफ जस्टिस को बताया कि किसान केवल बाहरी रिंग रोड पर शांतिपूर्ण तरीके से गणतंत्र दिवस मनाना चाहते हैं, उनका शांति को भंग करने का कोई इरादा नहीं है। वहीं किसान नेता कलवंत सिंह संधू ने कहा कि किसान संगठनों के नेता 26 जनवरी को ट्रैक्टर मार्च निकालने के मुद्दे पर दिल्ली पुलिस के शीर्ष अधिकारियों से मुलाकात करेंगे। अब बात चीन के तीसरे सबसे अमीर अरबपति और करोड़ों लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत Jack Ma की। Jack Ma अचानक से दुनिया के सामने प्रकट हो गए हैं। दुनिया में बढ़ते दबाव के बाद चीन के सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स ने Jack Ma का एक वीडियो जारी किया है। ग्लोबल टाइम्स के मुताबिक Jack Ma ने बुधवार को चीन के 100 ग्रामीण शिक्षकों के साथ वीडियो लिंक के जरिए संवाद किया। Jack Ma ने शिक्षकों से कहा, जब कोरोना वायरस खत्म हो जाएगा तो हम फिर मिलेंगे। ग्लोबल टाइम्स ने Jack Ma को इंग्लिश टीचर से उद्यमी बनने वाला बताया है। Jack Ma के परिचय में Alibaba का जिक्र नहीं किया गया, जिसकी स्थापना खुद उन्होंने की है। चीन में अफवाहों का बाजार गर्म है कि Jack Ma की कंपनी Alibaba का नियंत्रण चीन सरकार अपने हाथ में ले सकती है। इससे पहले दुनिया भर में मशहूर चीन के सबसे अमीर लोगों में से एक Jack Ma के गायब होने के बाद से कई तरह से सवाल खड़े हो गए थे। Jack Ma ने देश भर के ब्याजखोर वित्तीय नियामकों और सरकारी बैंकों की पिछले साल अक्टूबर में कड़ी आलोचना की थी। अब बात खेल जगत की। खेल जगत की सबसे बड़ी खबर, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चार टेस्ट मैचों की सीरीज खत्म हो चुकी है। इसके अलावा England और श्रीलंका के बीच दो मैचों की सीरीज का पहला Test Match खेला जा चुका है। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल मतलब ICC ने भारत ऑस्ट्रेलिया Brisbane Test और Shrilanka England पहले Test Match के बाद ताजा रैंकिंग जारी की है। बल्लेबाजों की रैंकिंग में टीम India के कप्तान विराट कोहली तीसरे से चौथे पायदान पर खिसक गए हैं, जबकि England के कप्तान जो रूट डबल सेंचुरी के बाद TOP 5 बल्लेबाजों में शामिल हो गए हैं। अजिंक्य रहाणे को भी रैंकिंग में नुकसान उठाना पड़ा है और वह नौवें नंबर पर खिसक गए, जबकि चेतेश्वर पुजारा सातवें पायदान पर आ गए हैं। टॉप टेन टेस्ट बल्लेबाजों की बात करें तो कीवी कप्तान केन विलियमसन नंबर एक की कुर्सी पर बने हुए हैं, जबकि ऑस्ट्रेलिया के स्टार क्रिकेटर स्टीव स्मिथ दूसरे पायदान पर हैं। ऑस्ट्रेलिया के मार्नस लाबुसेन ने विराट कोहली को पीछे छोड़ते हुए नंबर तीन की गद्दी हथिया ली है, जबकि एडिलेड टेस्ट के बाद पैटर्निटी लीव पर गए विराट कोहली चौथे पायदान पर खिसक कर आ गए हैं। रूट पांचवें नंबर पर हैं, जबकि पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम TOP 5 बल्लेबाजों की लिस्ट से बाहर हो गए हैं। इसके बाद पुजारा को दो पायदान का फायदा मिला है और वह सातवें नंबर पर पहुंच गए हैं। बेन स्टोक्स आठवें पर, जबकि अजिंक्य रहाणे नौवें नंबर पर हैं। कीवी टीम के हेनरी निकोलस दसवें नंबर पर खिसक कर आ गए हैं। तो जाने से पहले आपको बता दें कि देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें विस्तार से देखने के लिए TOP 5 NEWS जरूर देखें और TOP 5 NEWS देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।